हिलो फ्रेंट्स वेल्कम टु सारविस कैम्पफ आज हम बात करने वाले जो ट्रिग्णोमेट्रिक रेशियो हम पड़ रहे थे उसमें oupосьएटा की वैलियू अगर जीरो आती है तो वहां पे ट्रिग्णोमेट्रिक रेशियो जो है उनकी वैल्यू क्या रहेगी तो सबसे पहले हमें एक triangle चाहिए होगा और वो भी कैसा? Right triangle तो यहाँ पर right triangle ले ले लेते हैं A, B और C अभी यहाँ पर आप देखो तो मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ? यहाँ पर यह जो triangle है हमारा ABC उसके अंदर B को हम right angle ले लेते तो यहाँ पर AC जो है वो क्या बन जाएगा? Hypertaneous यह जो BC है उसको अगर हम base लेते हैं तो AB क्या बन जाएगा? perpendicular बन जाएगा हमारा right तो अभी यहाँ पर हमें बात की गई थी कि theta is equals to क्या होना चाहिए? 0 तो यहाँ पर यह जो C है उसको अगर हम theta अगर लेते हैं तो यह जो C है उसकी value क्या होनी थी? 0 होनी थी यानि कि यह जो angle कुछ इस तरह से दिख रहा है उसको proper 0 करना पड़ेगा हमें यानि कि यह जो AC है उसको कहाँ पर ले करेंगे हम? दिरे-दिरे उसको घटा के BC के उपर ही अगर यहाँ पर हम ले करेंगे तो हमें B और H की value, B और H की value क्या हो जाएगी? equal हो जाएगी और यह जो perpendicular था हमारा वो क्या बन जाएगा? 0 हो जाएगा तो इसी तरह से अगर हम sin theta यानि कि sin 0 की अगर value की बारे में बात करें तो क्या था उसका formula? P upon H यानि कि अभी यहाँ पर P क्या बन गया है? 0 बन गया है और B और H equal हो गया है यानि कि B और H का हम 1 ले ले लेते हैं तो यहाँ पर 0 upon 1 यानि कि sin 0 is equal to क्या मिल जाएगा? 0 मिल जाएगा इसी तरह से हमें बाकी के trigonometric ratios जो है उसके बारे में बात करना हो तो उसकी values कुछ इस तरह से आ जाएगी यहाँ पर हमने यह पढ़ लिया कि trigonometric ratios at 0 degree की बारे में बात करें तो क्या होगे? अभी कोई भी सम पूछा जाए और कहीं पर भी trigonometric ratios की value 0 theta के according हो तो हम यहाँ से direct उसकी value put down कर सकते हैं, thank you